नमस्कार दोस्तों, बात करने वाले हैं इस वीडियो में तीन स्टॉक्स पे जहां पे आज के दिन कुछ खबरें आती हुई देखने को मिली है। एनसीसी लिमिटेड पे लगातार पिछले कई दिनों से अच्छी खबरें हैं और साथ ही जीएनएफसी और आईटीसी लिमिटेड आज के दिन यहां पे अच्छा खासा मोमेंटम भी बना था। चैनल पर नए आए हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे रिक्वेस्ट करूंगा अभी कर लें, साथ ही बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें। तो देखिए, बात करते हैं एनसीसी के बारे में। सबसे पहले काफ़ी तगड़ी ऑर्डर बुक है कंपनी के पास, लेकिन वैल्यू अनलॉक नहीं है। बस यही एक रीज़न है स्टॉक के बार बार 80 से पिचासी के रेंज में अटकने का। एनसीसी का 1500 करोड़ का इंटर मॉडल जो है प्रोजेक्ट फास्ट ट्रैक पर आ चुका है। यहाँ पे इस प्रोजेक्ट को जल्दी पूरा करने की जो है संभावनाएं बन रही हैं। सरकार ने ज़मीन पर्यावरण की मंजूरी यहाँ पे तेज़ कर दी है। कई तरह की अड़चनें इस प्रोजेक्ट में थी, जो काम गवर्नमेंट की तरफ से रुके हुए थे वो एक एक करके यहाँ पे मंजूर होते हुए देखने को मिल रहे हैं। और आगे बात करते हैं, यहाँ आप देख सकते हैं परिवहन मंत्रालय ने नवंबर 2020 में एक एलओए जारी किया था, जिसकी वजह से इनका थोड़ा सा प्लान जो है अड़चन में डिलाई में पड़ते हुए देखने को मिल रहा था। अब चूंकि कोविड की सिचुएशन काफ़ी अंडर कंट्रोल है देश भर में और साथ ही साथ काफ़ी जो है अनलॉक पूरी तरह से काफ़ी हद तक जो है जो इकोनॉमी हो चुकी है और अब इनको लेबर की भी कोई ख़ास प्रॉब्लम नहीं रहेगी। इसी के चलते यहाँ इनको प्लान में तेज़ी देखने को मिल रही है इस प्रोजेक्ट में। और इससे पहले मैं आपको बताऊं कि करीब लास्ट वीक पाँच दिन पहले खबर आई थी, 2800 करोड़ के तीन प्रोजेक्ट एनसीसी ने जीते थे। बेंगलुरु मेट्रो प्रोजेक्ट है, उसके बारे में एयरपोर्ट से जुड़ा हुआ एक प्रोजेक्ट है जहाँ पर ये बेंगलुरु मेट्रो के रिलेटेड कुछ कंपनी को काम मिला था। तीन प्रोजेक्ट थे, तीनों ही आपस में जुड़े हुए थे और तीनों ऑर्डर जो है एनसीसी ने जीत लिए थे, जिनकी वर्थ बताई जा रही है करीब करीब 2800 करोड़ की। और ये 2800 करोड़ मिलाने के बाद 7000 करोड़ से ऊपर की जो है ऑर्डर बुक कंपनी की हो जाती है। साथ ही कंपनी का जो मैं आपको बताऊं अगर मार्केट कैप तो वो करीब करीब 5200 करोड़ का है। मार्केट कैप से भी ज़्यादा कंपनी की मजबूत ऑर्डर बुक आप देख सकते हैं। तो देखिए, बात करें एनसीसी के आज के इंट्राडे के चार्ट की तो आपके सामने है करीब सवा दो परसेंट की तेज़ी, 78.3 के पास स्टॉक की क्लोजिंग थी कल की और करीब करीब फ्लैट साइज स्टॉक खुला था। लेकिन मार्केट के सेकंड हाफ में यहाँ खबर के साथ आपको बाइंग आती हुई देखने को मिली। चूँकि निफ्टी पिछले चार पाँच दिनों में थोड़ा डाउन देखने को मिल रहा है, तो ये स्टॉक भी अपनी 86 एंड 86 हाफ के लेवल से लगातार फिसल कर 78 तक पहुंच चुका था। यही इसके पास मेन गिरावट की वजह है। और देखेंगे आप एक महीने में स्टॉक अब भी अच्छे खासे रिटर्न लिए हुए हैं, जो कि तेरह परसेंट के आप देख रहे हैं। छः महीनों में साढ़े चार परसेंट डाउन है। ईयर टू डेट पे इकतीस परसेंट ऊपर और एक साल की अवधि में जाकर काफ़ी अच्छे रिटर्न है ये स्टॉक दे पाया, जो कि 160 परसेंट के करीब करीब आप देख रहे हैं। स्टॉक ने 100 तक का भी एक हाई लगाया था फरवरी के महीने में, उसके बाद लगातार उसके नीचे ही ट्रेड कर रहा है। तो देखिए, बात करें एनसीसी के डेली चार्ट की तो फरवरी के महीने में 100 के आसपास का हाई लगाने के बाद लगातार स्टॉक स्लिप हुआ और दो बार सपोर्ट लिया है 70 पे। 70 पे स्टॉक के पास मजबूत सपोर्ट है। मुझे नहीं लगता कि आपको 70 के पास ये स्टॉक जाते हुए देखने को मिलेगा, क्योंकि निफ्टी में जो करेक्शन काफ़ी हद तक होना था वो पिछले दो से तीन दिनों में हो चुका है। हालांकि करेक्शन आने में आ भी जाए, लेकिन ऐसा मानते हैं लोग कि अब ज़्यादा करेक्ट नहीं होना चाहिए। पिछले दो दिन जो क्रूशियल थे, जिस दिन निफ्टी जो है 200 अंक तक भी गिरा था, ज़्यादा कुछ बड़ा होना होता तो ये गिरावट और बढ़ सकती थी पिछले दिनों में।
आने वाले दिनों में आपको फिर अगेन वही टारगेट है 84 से 87 के पास स्टॉक जाते हुए देखने को मिलना चाहिए, लेकिन जब तक स्टॉक 90 को क्लोज नहीं करेगा, इस एक रेंज के बाहर नहीं निकलेगा, तब तक साइडवेज ही रहेगा। तो अल्टीमेट टारगेट 90 प्लस के यहाँ पे आने वाले वीक्स या मंथ्स में आप मान सकते हैं। उसके अलावा बात करें GNFC की तो देखिए बहुत ही दमदार तेज़ी आज के दिन स्टॉक ने बनाई है और मॉर्निंग से लगातार यहाँ पे आप बाइंग देख रहे हैं। निफ्टी के उतार चढ़ाव का आपको इस स्टॉक में कुछ खास फर्क आज के दिन देखने को नहीं मिलेगा। करीब साढ़े सात से पौने आठ आठ परसेंट तक के इंट्राडे में गेन यहाँ बने हैं। आगे और भी अच्छे खासे टारगेट एक्सपेक्टेड है, 400 तक के टारगेट इसमें शॉर्ट टर्म में इनिशिएट किए गए हैं। तो देखिए बात करूँ अगर GNFC के चार्ट की तो कल और आज के दो ट्रेडिंग सेशन में आप इसकी जो कैंडल फॉर्मेशन देख रहे हैं काफ़ी बुलिश देखने को मिल रही है। 330 की रेंज के आसपास से स्टार्ट हो गए स्टॉक, दो ही दिन में 380 पहुंच चुका है, काफ़ी अच्छी तेज़ी दिखाई है। यहाँ पे एक हर्डल आपको 390 टू 392 के आसपास देखने को मिल सकती है। अगर 390 से 392 की इस लेवल को स्टॉक सस्टेन कर पाता है और ब्रेक कर पाता है तो 400 प्लस तक के शॉर्ट शॉर्ट टारगेट आपको आने वाले दिनों में दिख सकता है और अच्छी तेज़ी यहाँ पे 400 प्लस पे ही बनेगी, क्योंकि रेंज बाउंडेड ये स्टॉक भी इस दायरे में फंसा हुआ है। उसके अलावा नेक्स्ट बात करें लास्टली तो देखेंगे आईटीसी एक बहुत बड़ा मीम कंटेंट है, ये मीम बनते हैं इस पर, इस तरह का स्टॉक है। 215 से 18 20 की रेंज में इतना समय इसने बिताया है कि उसका क्या कहें, मैं चार्ट अभी आपको दिखाऊंगा। लेकिन पिछले वीक से आप देखेंगे 3-4 ट्रेडिंग सेशन से कंटिन्यूसली यहाँ पे अच्छी बाइंग बन रही है और 250 से 252 के टारगेट यहाँ पे शॉर्ट टर्म के लिए इनिशिएट किए गए हैं। बाकी डेली चार्ट अभी देखेंगे तो पता पड़ेगा कहाँ स्टॉक के पास एक रेजिस्टेंस आ सकता है। तो देखिए बात करें अगर आज के इंट्राडे के चार्ट की, सवा तीन से साढ़े तीन परसेंट तक के गेंस हैं स्टॉक के पास। मार्केट के सेकंड हाफ में यहाँ पे वॉल्यूम के साथ आपने बाइंग देखी है। बहुत ही लिक्विड स्टॉक है, इस वजह से इसको चलने में काफ़ी तकलीफ भी होती है। 5 दिनों में अच्छे गेंस दिए हैं, साढ़े बारह परसेंट, सॉरी, साढ़े साढ़े ग्यारह से बारह परसेंट के हैं और एक महीने में देखेंगे तो 17 के बढ़िया है, लेकिन 6 महीनों में स्टॉक ने आपको कुछ खास नहीं दिया है। ये देखेंगे पूरा दायरा यहाँ पे 200 से 220 की 20 की रेंज में स्टॉक घूमते हुए देखने को मिला है। बात करें इसके सीधे एक साल की तो देखिए इसके पीयर स्टॉक ने एफएमसीजी जितने अच्छे रिटर्न दिए हैं उतने इसने नहीं दिए हैं, केवल साढ़े अड़तीस परसेंट ही मात्र रिटर्न है और काफ़ी ज़्यादा फ्लक्चुएशन भी स्टॉक में देख रहे हैं आप। तो देखिए बात करें अगर वीकली चार्ट की तो पिछले दो वीक से लगातार यहाँ पे अच्छी तेज़ी बड़ी कैंडल आप देख रहे हो और वैसे देखेंगे तो पिछले चार वीक से ही स्टॉक में छोटी छोटी दो कैंडल है, उसके बाद बड़ी कैंडल फॉर्मेशन की है। और आज की डेट में स्टॉक ने फरवरी 2021 के इंपॉर्टेंट लेवल को ब्रेक किया है, साथ ही साथ प्री कोविड लेवल के पास भी पहुंच गया है। देखिए प्री कोविड लेवल का एग्जैक्ट क्लोजर तो नहीं मिल पाया, जो कि आपको 240 के ऊपर करीब करीब देखने 245 के आसपास करीब देखने को मिलेगा। 245 यानी यहाँ से करीब चार पाँच रुपए की मूव और बनती है अगर इसको स्टॉक निकाल पाता है तो फिर 250 प्लस के टारगेट और यहाँ पे एक्सपेक्टेड है, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया 250 से दो सौ बावन के लेवल यहाँ आने वाले वीक्स में आपको देखने को मिल सकते हैं। 245 के ऊपर अगर स्टॉक सस्टेन कर पाता है तो प्री कोविड लेवल को यहाँ ब्रेक करने का एक आपको गेन और स्टॉक में आते हुए देखने को मिल सकता है वीकली चार्ट के अकॉर्डिंग। बात कर ली हमने इस वीडियो में तीन स्टॉक्स में जाके आज के दिन खबरें थी, साथ ही साथ प्राइस एक्शन बना है। वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। धन्यवाद।